नमस्ते दोस्तों, जोहार। आप सभी का Abhishek Chakraborty यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आप सभी से मेरा वादा था कि अगर 100 से ज्यादा लाइक और कमेंट आए तो मैं बहुत जल्द आप लोगों के लिए सोशोलॉजी यानी समाजशास्त्र का दूसरा वीडियो लाऊंगा। उस वीडियो में मुझे 200 से ज्यादा लाइक और कमेंट देखने को मिले, उसके लिए आप लोगों का धन्यवाद दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो के माध्यम से class 12 के सोशोलॉजी यानी समाजशास्त्र के सेकंड टर्म के मॉडल सेट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करवाए जा रहे हैं, जो सब्जेक्टिव टाइप के होंगे। दोस्तों, आंसर्स को अच्छे से समझिएगा और याद करके लिखने का प्रैक्टिस कीजिएगा, ठीक है। और अगर दोस्तों आप लोग चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आगे की वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल पाए। चलिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 1 की ओर देख लेते हैं। दोस्तों क्या पूछा गया है, औद्योगिकरण क्या है, व्हाट इज इंडस्ट्रियलाइजेशन, ठीक है। औद्योगिकरण एक सामाजिक तथा आर्थिक प्रक्रिया का नाम है। इसमें मानव समूह की सामाजिक आर्थिक स्थिति बदल जाती है, जिसमें उद्योग धंधों का क्या होता है, बोलबाला होता है, ठीक है। वस्तुतः यह आधुनिकीकरण का एक अंग है। बड़े पैमाने की ऊर्जा खपत, बड़े पैमाने पर उत्पादन, धातु कर्म की अधिकता आदि औद्योगिकरण के लक्षण है। एक प्रकार से यह निर्माण कार्यों को बढ़ावा देने के हिसाब से अर्थ प्रणाली का बड़ा पैमाने पर संगठन है। दोस्तों देखिए, औद्योगिकरण यानी उद्योग का बोलबाला, बड़ा बड़ा इंडस्ट्रियलाइजेशन, जैसे यहाँ पर टाटा जमशेदपुर में है, बड़ा बड़ा उद्योग लगा है, जिससे क्या हो गया, लोगों की सामाजिक और आर्थिक स्थिति दोनों बदल गई है, ठीक है। लोग क्या करते हैं, गांव से, गांव में जब उन लोगों को रोजगार नहीं मिलता तो क्या करते हैं, शहर की ओर पलायन करते हैं ना, उस शहर की ओर जाते हैं जहां उद्योगों का बोलबाला है, उस उद्योगों में जाके वो रोजगार पाते हैं और वहीं रहते हैं। तो क्या होता है, लोगों की स्थिति, सामाजिक स्थिति एवं आर्थिक स्थिति दोनों बदल जाती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 1 को याद कर लीजिएगा दोस्तों, औद्योगिकरण, ठीक है। चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 2 की ओर बढ़ते, क्या पूछा गया है, नगरीकरण की परिभाषा दे, डिफाइन अर्बनाइजेशन, ठीक है। जब ग्रामीण जनता काम की खोज में नगरों की ओर प्रस्थान करने लगती है तो नगरों की जनसंख्या में क्या होती है, बढ़ने लगती है। ये जो जनसंख्या है वो बढ़ने लगती है, इसे ही सामान्य भाषा में क्या कहा जाता है, नगरीकरण कहा जाता है, ठीक है। नगरीकरण का अर्थ नगरों के विकास से लिया जाता है। यह वह प्रक्रिया है जिसके माध्यम से ग्रामीण समाज नगरीय समाज में परिवर्तित होता है, ठीक है। इसे औद्योगिकरण का परिणाम और कारण दोनों ही कह सकते हैं। औद्योगिकरण के कारण नगरों का विकास होता है। श्रीनिवास के अनुसार नगरीकरण से अभिप्राय केवल संकुचित क्षेत्र में अधिक जनसंख्या से नहीं होता, बल्कि सामाजिक आर्थिक परिवर्तनों से भी होता है, ठीक है। सामाजिक आर्थिक संबंधों में परिवर्तन से भी होता है। देखिए, जब गांव में लोगों को रोजगार नहीं मिलता तो वो कहां जाकर बसते हैं, शहर में या नगर में। तो उसमें क्या होता है, नगर की जनसंख्या में वृद्धि होने लगती है। नगर की जनसंख्या में बहुत ज्यादा वृद्धि होती है, जिसे सामान्य भाषा में नगरीकरण कहते हैं। वहां क्या होती है, खाली जनसंख्या में वृद्धि नहीं होती है, बल्कि उस समय सामाजिक और आर्थिक संबंधों में भी परिवर्तन देखने को मिलता है। इसे ही क्या कहते हैं, नगरीकरण कहते हैं, ठीक है। चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 3 की ओर बढ़ते, क्या पूछा गया है, संस्कृतिकरण से आप क्या समझते हैं। संस्कृतिकरण भारत में देखा जाने वाला विशेष तरह का सामाजिक परिवर्तन है। यह क्या है दोस्तों? सामाजिक परिवर्तन है, ठीक है। इसका मतलब है वह प्रक्रिया जिसमें जाति व्यवस्था में निचले पायदान पर स्थित जातियां ऊंचा उठने का प्रयास करती है। क्या करती है? ऊंचा उठने का प्रयास करती है, ठीक है। ऐसा करने के लिए वे उच्च या प्रभावी जातियों के रीति रिवाज या प्रचलनों को अपनाती है, ठीक है। समाजशास्त्री एम एन श्रीनिवास के अनुसार संस्कृतिकरण वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा कोई निम्न हिंदू जाति या कोई जनजाति अथवा अन्य समूह किसी उच्च और प्राय द्विज जाति की दशा में अपने रीति रिवाज, कर्मकांड, विचारधारा और जीवन पद्धति को बदलता है, ठीक है। ये अपना लाइफ स्टाइल को बदलने खोजता है। ये क्या करता है? जो जातियां नीचे पायदान पर है वो ऊंचा उठने का प्रयास करती है, इसे ही क्या कहते हैं? संस्कृतिकरण कहते हैं। याद रखिएगा दोस्तों, क्या कहते हैं? संस्कृतिकरण कहते हैं, ठीक है। यह एक सामाजिक परिवर्तन है, ठीक। तो चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर की ओर बढ़ते, क्या पूछा गया है? राजनीतिक दल का क्या तात्पर्य है? राजनीतिक दल का क्या तात्पर्य है? राजनीतिक दल को लोगों के एक ऐसे संगठित समूह के रूप में समझा जा सकता है जो चुनाव लड़ने और सरकार में राजनीतिक सत्ता हासिल करने के उद्देश्य से काम करता है। क्या करता है दोस्तों? किस उद्देश्य से काम करता है? चुनाव लड़ने। क्या? चुनाव लड़ने और सरकार में राजनीतिक सत्ता हासिल करने के उद्देश्य से काम करता है, ठीक है दोस्तों। समाज के सामूहिक हित को ध्यान में रखकर यह समूह कुछ नीतियां और कार्यक्रम तय करती है। क्या करती है ये? नीतियां और कार्यक्रम तय करती है। सामूहिक हित एक विवादास्पद विचार है। क्या है? एक विवादास्पद विचार है। इसे लेकर सबकी राय अलग-अलग होती है। इसी आधार पर दल लोगों को यह समझाने का प्रयास करती है कि उनकी नीतियां औरों से बेहतर है। इस तरह करके ये लोग क्या करते हैं? वोट मांगते हैं ना कि मेरी नीतियां बहुत अच्छी है, अगर आप लोग मुझे सत्ता पर बैठाएंगे तो मैं आप लोगों के भले के लिए काम करूंगा। जो बेहतर समझा पाती है वही राजनीतिक पार्टियां विजयी होती है, ठीक है। वे लोग का समर्थन पाकर क्या करते हैं? वे लोगों का समर्थन पाकर चुनाव जीतने के बाद उन नीतियों को लागू करने का प्रयास करते हैं, ठीक है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर बढ़ते हैं। क्या पूछा गया? हरित क्रांति क्या है? What is green revolution, ठीक है। तो इसका उत्तर क्या होगा दोस्तों? जैव प्रौद्योगिकी, आधुनिक संयंत्रों, सिंचाई की सुविधा आदि में विकास के कारण कृषि उत्पादन में आश्चर्यजनक वृद्धि हुई है, ठीक है। इसे क्या कहा जाता है? हरित क्रांति कहा जाता है। इसे हरित क्रांति की संज्ञा दी गई है। ये जो आधुनिक संयंत्र है, ये जो सिंचाई की सुविधा है, ये सबसे क्या हुआ है? सिंचाई में वृद्धि हुआ है, कृषि में वृद्धि हुआ है, जिसे हरित क्रांति की संज्ञा दी गई। छठे दशक के अंत में सरकार ने खाद्य सुरक्षा को सुनिश्चित करने के लिए कृषि की एक नई रणनीति अपनाई। क्या की? एक नई रणनीति अपनाई। इस नीति के तहत सरकार ने उच्च गुणवत्ता के बीज, उर्वरक, कीटनाशक और बेहतर सिंचाई सुविधा बड़े कम मूल्य पर मुहैया कराना शुरू किया। बड़े कम कीमत पर किसानों को देना शुरू किया था। क्या? अच्छी किस्म के बीज, ठीक है, उर्वरक, कीटनाशक दवाइयां, इससे क्या हुआ? सिंचाई में बेहतर हुई, ठीक है। और साथ ही सरकार ने इस बात की भी गारंटी दी कि उपज को एक निर्धारित मूल्य पर खरीद लिया जाएगा। किसानों को यह अथॉरिटी दिया कि आप लोग खेती कीजिए, ठीक है, इस बीजों का इस्तेमाल कीजिए, अच्छा फसल हो जाने के बाद ये फसल सरकार क्या करेगी, एक उचित मूल्य पर खरीद भी लेगी, ठीक है। बस इसके कारण पंजाब एवं कुछ राज्यों में गेहूं के उत्पादन में अतिशय वृद्धि हुई, यानी बहुत ज्यादा वृद्धि हुई। इसे ही क्या कहा जाता है दोस्तों, हरित क्रांति कहा जाता है, ग्रीन रेवोल्यूशन कहा जाता है, ठीक है दोस्तों। तो आप लोगों के लिए एक प्रश्न है, हरित क्रांति के जनक किन्हें कहा जाता है? भारत में हरित क्रांति के जनक कौन थे? ये आप लोग कमेंट बॉक्स में उत्तर दीजिएगा, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर बढ़ते हैं। क्या पूछा गया है, भूमंडलीकरण से क्या तात्पर्य है? अगर क्वेश्चन आप लोगों को घुमा के पूछे ना कि वैश्वीकरण से आप क्या समझते हैं, तो उत्तर एक ही होगा, याद रखिएगा, भूमंडलीकरण और वैश्वीकरण एक ही चीज है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों इसका उत्तर देखते हैं क्या लिखा गया है। भूमंडलीकरण वह प्रक्रिया है, भूमंडलीकरण वह प्रक्रिया है जिसके माध्यम से संपूर्ण विश्व की अर्थव्यवस्था को संसार की अर्थव्यवस्था के साथ एकत्रित करना है, ठीक है। संपूर्ण विश्व की अर्थव्यवस्था को संसार की अर्थव्यवस्था के साथ एकत्रित करना है, ठीक है। वस्तुओं, सेवाओं, व्यक्तियों और सूचनाओं का राष्ट्रीय सीमाओं के आर पार स्वतंत्र रूप से संचरण ही वैश्वीकरण या भूमंडलीकरण कहलाता है, ठीक है। भूमंडलीकरण से संपूर्ण विश्व में परस्पर सहयोग एवं समन्वय से एक बाजार के रूप में कार्य करने की शक्ति को प्रोत्साहन मिलता है, ठीक है। भूमंडलीकरण की प्रक्रिया के अंतर्गत वस्तुओं एवं सेवाओं का एक दूसरे से, एक देश से दूसरे देश में आने एवं जाने के अवरोधों को समाप्त कर दिया जाता है, ठीक है। एक देश से दूसरे देश में आने एवं जाने के अवरोधों को समाप्त कर दिया जाता है। इसी प्रकार से संपूर्ण विश्व में बाजार शक्तियां स्वतंत्र रूप से कार्य करने लगती है, ठीक है दोस्तों। एक दूसरे, एक देश जो है से दूसरे देश में जो व्यापार होता है ना, उसमें आने वाली रुकावटों यानी अवरोधों को क्या कर दिया जाता है, समाप्त कर दिया जाता है, दूर कर दिया जाता है, ठीक है। याद रखिएगा दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर देखते हैं क्या पूछा गया है, सामाजिक आंदोलन क्या है, सामाजिक आंदोलन क्या है। तो चलिए दोस्तों इसका उत्तर देखते हैं क्या लिखा गया है। सामाजिक आंदोलन भारतीय लोकतंत्र की शक्ति है। सामाजिक आंदोलन भारतीय लोकतंत्र की शक्ति है। सामाजिक आंदोलन एक प्रकार का सामूहिक क्रिया है, ठीक है। सामाजिक आंदोलन व्यक्तियों या संगठनों के विशाल अनौपचारिक समूह होते हैं जिनका ध्येय किसी विशिष्ट सामाजिक मुद्दे पर केंद्रित होता है, ठीक है। दूसरे शब्दों में कोई सामाजिक परिवर्तन करना चाहते हैं उसका विरोध करते हैं। दूसरे शब्दों में कोई सामाजिक परिवर्तन जो करना चाहते हैं ना, वो उनका विरोध करते हैं या किसी सामाजिक परिवर्तन को समाप्त कर पूर्व स्थिति में लाना चाहते हैं, ठीक है। हार्टन एवं हंट ने सामाजिक आंदोलन को परिभाषित करते हुए लिखा है, सामाजिक आंदोलन समाज अथवा उसके सदस्यों में परिवर्तन लाने अथवा उसका विरोध करने का सामूहिक प्रयास है। ठीक है, याद रखिएगा दोस्तों, सामाजिक आंदोलन क्या है, इसका उत्तर ये याद कर लीजिएगा। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट। क्वेश्चन नंबर एट की ओर देखते हैं क्या पूछा गया है। प्रौद्योगिकी का क्या अभिप्राय है? प्रौद्योगिकी का क्या अभिप्राय है? चलिए इसका उत्तर देखते हैं दोस्तों, क्या लिखा गया है। साधारण बोलचाल की भाषा में प्रौद्योगिकी का तात्पर्य मशीनों और उपकरणों से है। किससे दोस्तों? मशीनों और उपकरणों से है। ठीक है, वास्तव में प्रौद्योगिकी का तात्पर्य वह ज्ञान होता है जिसके द्वारा यंत्रों अथवा उपकरणों का प्रयोग किया जाता है। किसका प्रयोग किया जाता है दोस्तों? यंत्रों और उपकरणों यानी मशीन्स का यूज किया जाता है। ठीक है, अर्थात वह ज्ञान अथवा साधन है जिसके माध्यम से हम जीवन के लिए उपयोगी वस्तु प्राप्त करते हैं। ठीक है, ऑगबर्न के अनुसार प्रौद्योगिकी का तात्पर्य किसी भी प्रविधि से है। इसके अंतर्गत विभिन्न प्रकार के उपकरण एवं ज्ञान की शाखाएं आती है जिसका आधार पर जीवन उपयोगी निर्माण कला विकसित होती है। ठीक है, प्रौद्योगिकी एक समाजशास्त्रीय तथ्य है। इसका कारण यह है कि सामाजिक आवश्यकता ही कार्य करने के नए तरीकों एवं आविष्कारों को जन्म देती है। क्या करती है? सामाजिक आवश्यकताओं ही कार्य करने के नए तरीकों एवं आविष्कारों को जन्म देती है। इनसे सामाजिक जीवन सबसे अधिक प्रभावित होता है। ठीक है, याद रखिएगा दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर नाइन में देख लेते हैं क्या पूछा गया है। आधुनिकीकरण की क्या विशेषताएं हैं? आधुनिकीकरण की क्या विशेषताएं हैं? तो आधुनिकीकरण की निम्नलिखित विशेषताएं हैं। सबसे पहला विशेषता दोस्तों साक्षरता। क्या? साक्षरता। यह आधुनिकीकरण की प्रक्रिया का मुख्य आधार है। साक्षर व्यक्ति ही बुद्धिमान और गुणवान हो सकता है। साक्षर आदमी मतलब पढ़ा लिखा आदमी ही क्या हो सकता है दोस्तों? बुद्धिमान और गुणवान हो सकता है। ठीक है, चलिए दूसरा देखते हैं विशेषता क्या है। आधुनिक शिक्षा। आधुनिक शिक्षा आधुनिकीकरण का मुख्य तत्व है। क्या है? आधुनिक शिक्षा आधुनिकीकरण का मुख्य तत्व है। यह उदारवादी तथा आधुनिकीकरण की प्रक्रिया के साथ स्वाभाविक रूप से संबंधित है। ठीक है, चलिए दोस्तों पॉइंट नंबर थ्री देख लेते हैं क्या लिखा गया है। संचार माध्यम। क्या? संचार माध्यम। संचार माध्यम जो है वर्तमान समय में संचार साधन के क्षेत्र में तेजी से विकास के कारण आधुनिकीकरण की प्रक्रिया को एक मजबूत आधार मिला है। क्या मिला है? एक मजबूत आधार मिला है, जिसमें इंटरनेट, ईमेल तथा अन्य सूचना तकनीक के साधन के कारण काफी विकास हो रहा है। ठीक है, याद रखिएगा। पॉइंट नंबर फोर देखते हैं दोस्तों क्या लिखा गया है। यातायात तथा परिवहन। ठीक है, यानी आने जाने वाला, ठीक है, यानी परिवहन। ठीक, आधुनिकीकरण के विकास में यातायात तथा परिवहन के साधनों की भूमिका अत्यंत महत्वपूर्ण होती है। ठीक है, याद रखिएगा। विशेषता देखते हैं क्या लिखा गया है। लोकतांत्रिक राजनीतिक संस्थाएं। ठीक है, वयस्क मताधिकार, मतदाता पहचान पत्र, ईवीएम यानी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, दबाव समूह तथा राजनीतिक दलों का आधुनिकीकरण की प्रक्रिया में विशेष महत्व है, याद रखिएगा। ठीक है, पॉइंट नंबर सिक्स देखते हैं दोस्तों क्या लिखा गया है। नगरीय तथा गतिशील जनसंख्या। ठीक है, प्रौद्योगिकी के विकास के कारण नगरीय जनसंख्या तथा लोगों की गतिशीलता में वृद्धि हुई है। यह दोनों ही आधुनिकीकरण की महत्वपूर्ण तत्व है। ठीक है, चलिए पॉइंट नंबर सेवन देखते हैं क्या लिखा हुआ है, श्रम विभाजन। श्रम विभाजन के कारण आधुनिकीकरण की प्रक्रिया में तेजी होती है, ठीक है, याद रखिएगा दोस्तों ये सात पॉइंट। अगर आप लोगों को ये सात में पांच याद होता है तो पांच याद कीजिए, चार याद होता है तो चार याद कीजिए। अगर ये क्वेश्चन तीन मार्क्स का आता है तो आप लोग तीन से चार पॉइंट लिखिएगा, पांच मार्क्स का आता है तो कम से कम पांच पॉइंट लिखिएगा, ठीक है दोस्तों। जितना याद होता है याद कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए दोस्तों आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, सूचना अधिकार अधिनियम के अंतर्गत नागरिकों को क्या अधिकार दिए गए हैं। तो सूचना अधिकार अधिनियम के अंतर्गत नागरिकों को निम्नलिखित अधिकार दिए गए हैं। सबसे पहला अधिकार क्या है दोस्तों, नागरिकों को किसी भी सूचना के लिए अनुरोध करने का अधिकार है। क्या? नागरिकों को किसी भी सूचना के लिए अनुरोध करने का अधिकार है, ठीक है। पॉइंट नंबर टू, नागरिकों को कार्य की सामग्रियों के प्रमाणित नमूने लेने का अधिकार है, ठीक है। पॉइंट नंबर थ्री, नागरिकों को दस्तावेजों यानी डॉक्यूमेंट्स की प्रतिलिपि यानी डॉक्यूमेंट्स के जेरोक्स लेने का भी अधिकार है, ठीक है, याद रखिएगा। और पॉइंट नंबर फोर, नागरिकों को दस्तावेजों, कार्यों और अभिलेखों का निरीक्षण करने का अधिकार है, ठीक है। तो दोस्तों आशा करते हैं आप लोगों को यह वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी तो दोस्तों please like comment and share करना ना भूलें और अपना फीडबैक देना ना भूलें। अगर इस वीडियो में भी सौ से ज्यादा लाइक आते हैं दोस्तों तो आप लोगों को सोशियोलॉजी का तीसरा वीडियो बहुत जल्द उपलब्ध मिलेगा, ठीक है। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।